नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। सलमान खान के जीजा और बॉलीवुड में बतौर एक्टर अपनी पहचान बनाने वाले Aayush Sharma ने फिल्म लव यात्री से अपनी शुरुआत की थी। हालांकि सोशल मीडिया पर वो अपनी फिल्मों से ज्यादा arpita khan के साथ शादी को लेकर हमेशा ही सुर्खियों में बने रहते हैं। कुछ दिनों पहले ही Aayush Sharma ने Arpita को उनके रंग भेद को लेकर ट्रोल करने वालों को करारा जवाब दिया था। आपको बता दें कि जब Arpita और Aayush Sharma की शादी हुई थी तो उस दौरान सोशल मीडिया पर कई लोग उन्हें ये कहते हुए ट्रोल कर रहे थे कि उन्होंने सिर्फ सलमान खान के पैसों को देखते हुए उनकी बहन से शादी की है। अब शादी के कई सालों के बाद उन्होंने बताया है कि आखिर उन्होंने arpita khan से शादी किस वजह से की है। जी हाँ, मीडिया को दिए गए एक इंटरव्यू में हाल ही में Aayush Sharma ने Arpita के साथ अपने रिश्ते पर खुलकर बात की और अपनी पत्नी की तारीफों के पुल बांधे। अंतिम एक्टर ने कहा कि Arpita बहुत ही मजबूत, आत्मविश्वासी महिला है और मैं उन्हें लाइफ पार्टनर के रूप में पाकर बहुत ही खुश हूँ। वह जैसी हैं उसे स्वीकार करती हैं। लगातार होने वाली ट्रोलिंग से हमारे रिश्ते पर कोई असर नहीं पड़ता है, क्योंकि शोबीज का एक साइड भी देखा हुआ है। जब मैं नया-नया इंडस्ट्री में आया था तो लोगों ने अपने मन में एक विचार बनाया हुआ था कि मैंने पैसे और एक्टर बनने के लिए Arpita से शादी की है। ये बात मुझे पहले बहुत ही ज्यादा हर्ट करती थी, लेकिन Aayush Sharma ने arpita khan के लिए अपनी फीलिंग का इजहार करते हुए आगे कहा, मैं Arpita से प्यार करता था इसलिए मैंने उनसे शादी की। अच्छी बात यह है कि उन्हें इस बात का पता है, ये बात मैं भी जानता हूं और हमारे परिवारों को भी ये बात जो है वो पता है। जी हाँ, Aayush Sharma पर कुछ ट्रोल्स ने सलमान खान के पैसों का इस्तेमाल करने, लग्जरी लाइफ जीने और महंगी चीजों को खरीदने का भी इल्जाम लगाया था, जिसके बाद में ट्रोलर्स की जो बोलती है वो बंद कर दी गई। एक्टर ने कहा, मैं जब मैं वेकेशन पर भी जाता हूँ तो लोग मुझे यही कहते हुए ट्रोल करते हैं कि वह सलमान के पैसों पर उड़ रहा है। लोगों ने ऐसा कहा है कि हमारी शादी में रो-, रोल्स रॉयल्स गिफ्ट की थी तो वो कहाँ है। आपको बता दें कि Aayush Sharma और arpita khan की शादी साल 2014 में ताज फलकनुमा पैलेस हैदराबाद में हुई थी। Aayush Sharma के दादा खुशराम शर्मा जो है टेलीकॉम मिनिस्टर रह चुके हैं। Aayush Sharma का एक बेटा आहिल और अयात है और एक्टर ने अपने करियर की शुरुआत लव यात्री से की थी। इसके बाद वह अंतिम में नजर आए। Aayush Sharma जल्द ही फिल्म रुसलान में भी नजर आने वाले हैं। तो इसी तरह के Entertainment जगत की तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के साथ।